उसके पाद femmesaptics फिर आप photoelectric effect modern physics यानी न्यूख्लियर फिजिक्स आर Atomic physics और साथ ही साथ उसके पाद electro necks जिन पर आपने केवल और केवल डाईोड, टाईपस अफ डाईव्ट, करेक्टरिस्टिक्स अफ डाईव्ट, यूजज़ अफ डाईव्ट, डिफरंट टाईव्ट अफ डाईव्ट ही पढ़ने हैं, ट्राजिस्टर या कम्मिनिकिशन आपकी हिससे हटा दिया है, तो आज बात मैं सबसे पहले कर रहा हूँ आपके सामने वो है इसका फर्स्ट पॉर्शन अगर हम स्टार्ट करें तो वो है आपकी पास चार्ज ये इसको आपके लिए है और अगर हम इसको समझे हैं तो सबसे पहली चीज आपके सामने आती है वोट इसमें पाई चार्ज चार्ज क्या है और इस समब्द में अगर मैं कई लोगों से पूसता हूँ कि चार्ज क्या है तो चार्ज के संब्द में वो हमसे अलग बाते हैं किसी भी बच्चे से कुछन उचा जाता है कुछ लोगों को छोड़ों मैं सबकी बात नहीं करता है अलगे लिए most of students चार्ज का जवाब कभी भी सही नहीं देते हैं जब कि क्लास 10 पर हमें चार्ज के संब्द में बात कर लिए इस तरीके के जवाब के सामने आ सकता है चार्ज जब तक इस तरह है स्टैटिक है तो अपने चारों तरफ फिल्ड जेनरेट करता है इस फिल्ड को इलक्निस्टैटिक फिल्ड करते हैं और यही चार्ज अगर चलने लग जाए मूवेबल हो जाए गतिमान हो जाए तो अपने चारों तरफ मैगनेटिक फिल्ड क्रियेट कर देगा है तो एक चार्ज दो नए फिल्ओमिना को पैदा करता है और हमारी आधी फिजिक्स इंटरमीडियेट की इसी चार्ज के इनी दो प्रॉपर्टियों पर टिक ही एक एक एलक्ट्रोस्टैटिक और एक एलक्ट्रोडैनेमिक और मैगनेटिव फिल्ड अब कहीं लोग कहेंगे कि इसी बात को और इस्ट्रिड ने बता था आपने फिनोमेना में जिसको आधर बनकर फिराड़े ने फिर अपना नया फिनोमेना एलक्ट्रोमेनिक इंडक्शन को पैदा कर दी तो एक दूसरे से जुड़े हुए कडियां है और हमें कडियों को ही जोड़कर रखना है असानी से रिविजन हो जाएगा तो इसलिए इस पॉइंट को बहुत तरीके से अपने दिमाग में आपने रखना है कि हम किस तरीके से आपने हाथ को लेकर जाते हैं तो आपके हाथ में मौजूद जो हेर्स हैं वो कभी भी उनसे इंट्रैक्ट नहीं होते लेकिन यही आज से दस साल पहले के पुराने टीवीज में हम लेकर चलते थे जो u sr Upper 만 कने थे यहार हैर्स फोट اफ्रक 2 के कि दोफ yol कोवार्ड नकिवार। अजम कश्में आपके सत्वाइब कर जाते तो हम इस चीज़ को फील करते थे जैसे हिर्स को हमारे उस स्क्रीण के दरफ को इंट्रैक्ट हरें आज की TV स्क्रीन और उस समय की TV स्क्रीन में यही फरता आज आप TV स्क्रीन के फ्रंट पॉर्शन को देखते हैं तो सब कुछ ब्लैक है तस्वीर जैसे ही आप अउन करते हैं तो एकड़न से ब्लिंक हो जाती है सामने दिखने लग जाती, ख्लिक होती और आप धर्श्यमान हो जाता आपका स्क्रीन लेकिन पूर्व समय में जब आप स्क्रीन को आउन करते थे तो इस्क्रीन एक डम से आउन नहीं होता था बल्कि काले और सफे डॉट्स बना करते थे इसके स्कैनिं उताह करते थे स्कैनि होने के बाद था शिमान होता था चित्र और उस चित्र को आने में कुछ समय रखता था वो थी कैथोर्ड रेज आसिलोस्कोप आईकोन स्कोप, काइनोस्कोप का मेथड आज बिलकुल कहानी चेंज हो चुकी आज बिलकुल कोनसप पर आप तस्वीरों को देख पाते हैं तो मेरे कहने काताथ पर सिर्फ इतना ही है कि चार्ज की सबसे पहली प्रॉपर्टी जो हम बच्पन से देखते हैं यानि एक चार्ज पॉस्टिब है, एक चार्ज निगेटिव है तो ये इंट्रेक्ट होगी और अगर दोनों में सेम चार्ज होगा तो रिपल होगी किसी भी बॉडी को चार्ज करने के लिए हम बहुत गरीबों के इस्तामाल कर सकते हूं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट तरीका फ्रिक्शन का ही है हम किन दो बॉडियों को आपस में फ्रिक्शन बेज़ बॉडियों को आपस में रगड़ कर घिस कर उसमें चार्ज को क्रियेट कर लेने हैं जिसके खालों किसी अन्म वस्तू को मैटर को अपनी तरफ रिप्रैक्ट करता है और अगर से चार्ज हो तो रिप्रैक्ट करता है चार्ज की दूसरी प्रॉपर्टी एडिक्टिव नीचर भी यानि किसी एक स्थान पर बहुत सारी चार्ज है सभी के सब एक जैसे तो आफिस कूप से सब जुड़ जाएंगे लेकिन अगर कुछ पॉजिटिव हैं कुछ नेगेटिव हैं तो हम उनका रिजल्टेंट निकालेगे सारे पॉजिटिव सारे नेगेटिव को अलग-लग-लग करा और फिर उनको एड़ विद साइन हो तो हमारे पास एक नेट बेली आईटिव है इस तरीके से में यह भी पदा चलता है कि वो अड़िटिव है आगे चलता है गॉस जैसे क्योर्म में और गॉस के जो आपके phenomenal questions उनमें इन चीज़ों काम ध्यान लगी है Quantization of charge यह charge की तीसरी property quantum nature of charge नहीं कह सकते हैं इसको is equal to plus minus any where n is number of charge particle charge की unit scientist कूलं के नाम पर पढ़ी है इसलिए हम कूलं इसकी unit के लिए आपकी लोग करता है कई अलग लग करकार के यूनिट्स आपको यहां पर नज़त आएंगे माइक्रोपूलम, पीकोपूलम, एंगस्टोपूलम यूनिट्स के वैल्यूज हैं कम और ज़्यादा की फॉर्म हैं कि आप किस फॉर्म में उसको यूज करना चाहरा हैं चोटी क्लास को में, 11 क्लास में भी हमने, मिली मीटर को मीटर में, सैंटी मीटर को मीटर में, माइक्रोम मीटर में, एंगस्ट्रॉम मीटर को मीटर में, नैनो मीटर को मीटर में, पीको मीटर को मीटर में, फेमेटो मीटर को मीटर में करवर्ट करना सीखा बस उसी के रुप नहीं हाँ पर इसको convert करेंगे कि one micro farat is equal to ten the power minus six farat या one micro coulomb is equal to ten the power minus six coulomb अलग लग चीजों और उस इस्थान को प्राप करेंगे जहां हमें जाना है तो आज मैंने आपको अपने के introductory class में चार्ज क्या है कि basic phenomena दे दे यह दिखाद रखेंग चार्ज के संबंद में एक important feature यह भी है कुछ general phenomena है जो बहुत paper में मौझूद होता है किताब में मौझूद होता है question paper आपको मिलेगा और उसमें मौझूद होगा मैंने इसे बताए कि charge charge particle से ही मिलकर था यहां होगा है और charge particle में आपके सामने electron और proton है both have same numerical value difference is that positive and negative for proton positive and for electron negative value but the numerical value is the same for those which is 1.6 into 10 the power minus 19 coulomb for proton and minus 1.6 into 10 the power minus 19 coulomb for electron neutron have no charge neutron is neutron particle तो आगे कल की class में मैं आपको अब इस charge का उप्योग बताऊँ किस प्रकार से यह charge आपस में इंट्रेक्ट करते हैं और कूलंग ने इसके संब्द में क्या नियों नस्मत किया था क्या फार्मिला था और आप देखें कि